हेलो बच्चों, मैं रज़ी अख्तर। कंटिन्यू करेंगे हम लोग आज अल्कोहल फिनॉल ईथर को। तो हमने अल्कोहल एंड फिनॉल की केमिकल प्रॉपर्टीज़, जीएमपी हमने स्टडी कर लिया है बच्चों। तो आज हम लोग स्टडी करेंगे केमिकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ ईथर्स। <clears throat> तो देखिए, will start with chemical properties of what ether. देखो इसके कुछ इंपॉर्टेंट रिएक्शंस हैं जिसे हमें डिस्कस करना है। आ, सबसे पहले आप देख लो electrophilic substitution reaction of electrophilic substitution reaction of aromatic ether. ठीक है, तो एरोमेटिक ईथर क्या होता है बच्चों, ये देखिए ओ सी एच थ्री, आप इसे एनिसॉल भी कहते हो। तो देखिए अगर आप इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हैं तो आपको जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स मिलेंगे इसमें ओ सी एच थ्री, इस पे क्या आएगा प्लस, यहाँ पे क्या आ गया माइनस। तो आप देखिए ऑर्थो पोजीशन पे नेगेटिव चार्ज डेवलप हुआ, that means कि इस कार्बन पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ी, जिसको आप क्या कहते हो ऑर्थो पोजीशन। अब आप इस नेगेटिव चार्ज को यूँ शिफ्ट करेंगे तो जो नया नेगेटिव चार्ज डेवलप होगा वो एट पैरा पोजीशन डेवलप होगा बच्चे। इस पे क्या आ गया प्लस, फिर इस नेगेटिव चार्ज को यूँ शिफ्ट करेंगे तो ऑर्थो पोजीशन पे आ जाएगा ओ सी एच थ्री, और फिर इस नेगेटिव चार्ज को यूँ शिफ्ट करेंगे तो फाइनली आपको एनिसॉल मिलेगा। तो इस रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर से आपने क्या देखा बच्चे कि नेगेटिव चार्ज कहाँ कहाँ डेवलप हुआ। तो ये आपका क्या है ऑर्थो, ये क्या है पैरा, और इसमें ये क्या है, ऑर्थो। तो negative charge ortho para and ortho पे डेवलप हुआ, that means कि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज हुई। अब ये फिनोमेना क्या कहलाती है बच्चों? तो migration of, migration of lone pair away from the atom and toward the conjugated system को आप कहते हो plus M, that is positive mesomeric effect. तो due to this plus M ortho para and ortho electron density बढ़ी है, इसीलिए आप इसे ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग भी कहते हो। इसका मतलब ये हुआ कि इनकमिंग इलेक्ट्रोफाइल इनके ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन पे आकर क्या करेगा बच्चों, अटैक करेगा। गेटिंग और नॉट, समझ पा रहे हैं आप? तो इनका जो भी आप इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन कराओगे, इनकमिंग इलेक्ट्रोफाइल इनके ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन पे आके अटैक करेगा। तो देखिए जैसे <clears throat> इसमें सबसे पहला रिएक्शन है बच्चों, that is halogenation. Halogenation, तो ये आपके पास है anisole, this is what anisole. इसका ट्रीटमेंट करो Cl2 से in presence of FeCl3। तो आप जानते हो बच्चों कि with the help of this FeCl3 आप प्रोड्यूस करोगे इलेक्ट्रोफाइल जिसको आप कहते हैं क्लोरोनियम आयन, और ये इलेक्ट्रोफाइल एनिसॉल के ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन पे इलेक्ट्रोफिलिक अटैक करेगा और अटैक करके हाइड्रोजन को सब्स्टिट्यूट किया। तो OCH3 यहाँ पे क्या आ गया, Cl। तो ऑर्थोक्लोरोएनिसॉल एंड पैराक्लोरोएनिसॉल मिला। अब आपको ये डिसाइड करना है कि which one is major और which one is minor. तो देखो बच्चों, जब आप Cl को यहाँ अटैक कराएँगे तो ये स्टेरिक हिंड्रेंस रुकावट क्रिएट करेगा, लेकिन यहाँ पे वो स्टेरिक हिंड्रेंस नहीं है, तो आप इसे क्या कहते हो, मेजर प्रोडक्ट, और इन्हें कहते हो आप माइनर प्रोडक्ट। तो parachloroanisole is major product, orthochloroanisole is minor product. ये पहला आपका इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है, that is called halogenation. अब आप देखते हैं बच्चों सेकंड रिएक्शन इसका देखते हैं, इसको आप बोलते हो नाइट्रेशन।
तो अगेन आप क्या करो, एनिसॉल ले लो OCH3 और इसका आप नाइट्रेशन कराइए। फॉर this आपको लेना होगा nitric acid and sulphuric acid का mixture, both should be, both should be concentrated. और ये दोनों आपस में रिएक्शन करके एक इलेक्ट्रोफाइल प्रोड्यूस करता है जिसे आप कहते हो नाइट्रोनियम आयन। और ये नाइट्रोनियम आयन क्या करेगा बच्चों, इनके ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन पे इलेक्ट्रोफिलिक अटैक करेगा। तो आपको रिजल्ट मिलेगा बच्चों ortho nitro anisole plus para nitro anisole. Again आपको ये डिसाइड करना है कि which one is minor and which one is major product. तो ऑफ कोर्स ये आपका क्या हो जाएगा, मेजर प्रोडक्ट, और ये क्या हो जाएगा, माइनर प्रोडक्ट। तो देख लीजिए आप इस रिएक्शन को क्या कहते हो बच्चों, nitration. Nitration of what, anisole. इससे पहले क्या देखा आपने, हैलोजिनेशन। अब आइए <clears throat> इसका जो तीसरा रिएक्शन है, third reaction, that is called sulphonation. Sulphonation of anisole. तो देखो बच्चों, इसके लिए आप रिएजेंट क्या यूज करते हो, ये आपके पास है एनिसॉल, इसमें आप एच टू एस ओ फोर लेंगे या H two S two O seven, इसे हम लोग ओलियम कहते हैं। ये भी आप जानते हो इलेक्ट्रोफाइल सल्फर ट्राइऑक्साइड प्रोड्यूस होता है जो इनके ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन पे अगेन इलेक्ट्रोफिलिक हमला करेगा। तो आपको जो प्रोडक्ट मिलेगा बच्चों, ये देखिए, this is what, 1 2 3 4 5 6, 4 methoxybenzene sulphonic acid. This is called 4 methoxy benzene sulphonic acid. ये बना आपका 4 मिथॉक्सी बेंजीन सल्फोनिक एसिड। साथ ही साथ आपको माइनर प्रोडक्ट OCH3, इस पे क्या आ जाएगा, SO3H। This is called what, 2 methoxy benzene sulphonic acid. तो ये आपका मेजर प्रोडक्ट है बच्चों, and this is what, minor product. तो 4 methoxy benzene sulphonic acid and 2 methoxy benzene sulphonic acid, ये दो प्रोडक्ट बनेंगे मिक्सचर, जिसमें मेजर प्रोडक्ट आपका पैरा होगा और माइनर प्रोडक्ट आपका ऑर्थो होगा। ठीक है, तो ये रिएक्शन कौन सा था बच्चे? Third reaction. फोर्थ रिएक्शन भी बहुत फेमस है इसके लिए, आप इन्हें कहते हो फ्रिडल क्राफ्ट, जाना पहचाना है आपका Friedel Craft alkylation, Friedel Craft alkylation of anisole. तो देखो बच्चों फिर से आप लिखिए एनिसोल क्या होता है, बेंजीन के ऊपर OCH3, और जब आप रिएक्शन कराते हैं अल्काइलेशन, तो देखिए जैसे हमने CH3Cl लिया in presence of what, AlCl3, haloalkane in presence of AlCl3. As we know, AlCl3 is a Lewis acid that will abstract Cl minus and produce AlCl4 minus. और साथ ही साथ आपको जो मेन इलेक्ट्रोफाइल मिलेगा in this reaction that is CH3 positive, methyl carbocation, methyl carbocation, ये क्या बना आपका इलेक्ट्रोफाइल बना, जो ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन पे जाकर अटैक करेगा, हमला करेगा। तो लेट्स सी OCH3, इस पे कौन आएगा भाई, CH3 plus OCH3, यहां पे क्या आएगा CH3। तो आप देखिए पैरामिथाइल टॉलीन बन गया, ऑर्थोमिथाइल टॉलीन बन गया। नहीं, अब आप इसे कहोगे major product and this is called minor product. तो पहला बना आपका मेजर प्रोडक्ट और दूसरा बना बच्चे माइनर प्रोडक्ट। तो I hope आप लोगों को समझ में आ रहा होगा, ये सिंपल रिएक्शन है, इससे पहले भी हम लोगों ने डिस्कस किया था। इसमें एक और जो फिफ्थ रिएक्शन है very famous, that is called what, Friedel Craft acylation reaction. देखिए बच्चे फिफ्थ रिएक्शन है आपका Friedel Craft, Friedel Craft acylation reaction.
Friedel Crafts acylation reaction. इसमें क्या करोगे बच्चों, आप एनिसॉल लोगे अगेन और रिएजेंट आप लेंगे acid chloride, that is C H three C double bond O C L, in presence of what? In presence of AlCl3। क्या होगा बच्चे, AlCl3 Cl को ट्रैप करेगा, इस कार्बन पे प्लस आएगा, तो जो इलेक्ट्रोफाइल प्रोड्यूस होगा that is called what? इसे कहते हैं आप एसाइलोनियम, एसाइलोनियम आयन। इसी को आप एसिटाइलोनियम भी कह सकते हो, दो कार्बन है, ठीक है। ये एज ए इलेक्ट्रोफाइल अटैक करेगा बच्चों। तो ये आपके पास OCH3 है, इस पे लगाइए C double bond OCH3, ये ऑर्थो पोजीशन पे अटैक हुआ। अब आप देखिए बच्चे, what about at para position, that is C double bond OCH3। तो your first product is what? Orthomethoxy acetophenone. इसे कहते हो आप ऑर्थोमिथॉक्सी एसिटोफिनोन, ऑर्थोमिथॉक्सी एसिटोफिनोन। और इन्हें कहते हैं हम लोग पैरामिथॉक्सी, पैरामिथॉक्सी एसिटोफिनोन। तो आप बताइए इसमें मेजर प्रोडक्ट कौन सा होगा बच्चे, माइनर प्रोडक्ट कौन सा होगा? तो again this one is major product, ज्यादा बनेगा आपका, और ये होगा आपका माइनर प्रोडक्ट, कम बनेगा ड्यू टू स्टेरिक हिंड्रेंस, रुकावट, ठीक है। तो ये होगा आपका फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन रिएक्शन। तो फाइव रिएक्शन हमने देखे बच्चे, halogenation, nitration, sulphonation, Friedel Crafts alkylation और एसाइलेशन। तो आप इसे ध्यान से देख लीजिए, इसमें कोई डाउट, कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। अब मैं अगर आपसे एक सवाल पूछूं कि बच्चों हमारे पास है फिनॉल, ये हमारे पास है फिनॉल, इसका पहले हमने NaOH से रिएक्शन कराया और फिर हमने CH3Cl से रिएक्शन करा दिया, प्रोडक्ट हमें X मिल गया। इस X का ट्रीटमेंट हमने किया बेंजोइल क्लोराइड से इन प्रेजेंस ऑफ AlCl3, तो एक Y बना और दूसरा Z बना। अच्छा, Y हमारा माइनर है और Z हमारा मेजर है, तो अब आपसे पूछा जाएगा find X, Y and Z, find X, Y and Z. तो आप बताइए बच्चे क्या करेंगे, बहुत सिंपल है, ध्यान से देखिए। ये आपके पास फिनॉल है, इनका अपना एसिडिक नेचर होता है, नहीं एसिडिक हार्डन है, और ये क्या है आपका बेस। जब आप इनसे रिएक्शन कराओगे तो क्या मिलेगा आपको, देखिए सी एच थ्री ओ, इसका H plus लेकर जाएगा कौन, ओ एच, इस पे माइनस आएगा, that will be balance by sodium. तो आप इसे कहते हैं सोडियम फिनोक्साइड। इससे रिएक्शन कराने पे प्लस वाटर भी आएगा। अब चूँकि ऑक्सीजन पे माइनस चार्ज है तो आप इसको न्यूक्लियोफाइल भी कहते हो ना, तो ये C H three C L पे एज ए न्यूक्लियोफाइल हमला करके सी एल को बाहर कर देगा, नहीं तो आपको जो मिलेगा बच्चे that is anisole. चूँकि दो रीजन के बाद आपसे प्रोडक्ट पूछा गया है तो ये होगा आपका एक्स। तो पहले आपने एसिड बेस रिएक्शन कराया, क्या प्रोड्यूस किया, सोडियम फिनोक्साइड, और सोडियम फिनोक्साइड के ऑक्सीजन पे जो कि माइनस चार्ज है, और ये आपने हेलोअल्केन लिया, ये S N two path follow करते हुए सी एल को सब्स्टिट्यूट करेगा, तो आपको जो रिजल्ट मिला that is what, anisole. समझ रहे हैं आप? तो ये मिल गया आपको क्या, what, anisole. अब इस एनिसोल का एसाइलेशन जब कराओगे तो एसाइलेशन के लिए आपने क्या यूज किया है, बेंजोइल क्लोराइड। ये हटेगा, इस पे प्लस आएगा, ये इसके ऑर्थो एंड पैरा पे अटैक करेगा बच्चों। तो एक प्रोडक्ट आपको मिलेगा ऑर्थो पे, तो O C H three C double bond O phenyl, here O C H three C double bond O phenyl. देखिए first product is called orthomethoxy benzophenone, इसे कहते हैं आप orthomethoxy benzophenone. Similarly this is called paramethoxy benzophenone. तो ये वाला मेजर हो गया आपका, ये वाला है ना, और ये क्या हो गया आपका, माइनर हो गया। तो I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा बच्चे, ये सिंपल सा क्वेश्चन था, हालाँकि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ये मेनी टाइम्स आ चुका है। ठीक है बच्चों, तो ये थे important reactions of aromatic ether. अब आइए हम लोग डिस्कस करते हैं रिएक्शन ऑफ एलिफैटिक ईथर। ठीक है, तो आप देखो जैसे हमारे पास है आर ओ आर, ये बॉन्ड आप देख रहे हैं, ये बॉन्ड बहुत ही स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होता है बच्चों।
जो बॉन्ड है that is very very strong bond. अब इसको आप कैसे ब्रेक करोगे, तो सबसे पहले रिएक्शन लिखेंगे इसमें, जो इंपॉर्टेंट रिएक्शन है इसका, that is reaction with hydrohalic acid. ये सबसे इंपॉर्टेंट माना जाता है, reaction with H X, hydrohalic acid, hydrochloric, hydrobromic, hydroiodic. Mostly हम लोग एच आई से रिएक्शन कराते हैं क्योंकि एच आई की रिएक्टिविटी सबसे ज़्यादा होती है। तो अब देखिए बच्चे, ये आपके पास है आर ओ आर, ये आपके पास ईथर है, इसका रिएक्शन कराओ एच आई से। अब प्रोडक्ट क्या बनेगा, तो let's see, आपको मिलेगा एक अल्कोहल और दूसरा मिलेगा आर आई, आइडोल्केन। ठीक है, कैसे बना और इस रिएक्शन को क्या कहोगे, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन कहोगे, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन कहोगे, एलिमिनेशन कहोगे, क्या कहोगे? जरा देखिए बच्चे, इसका हम मैकेनिज्म देखेंगे तो हमें पता चलेगा कि रिएक्शन कौन सा है। तो let's see, पहले आपने एच आई को किया डिसोशिएट, क्या मिला बच्चे आपको, H plus and I minus. H plus क्या करेगा, ईथर के ऑक्सीजन पे अटैक करेगा। वाई? Because oxygen के पास लोन पेयर है बच्चों। अटैक करके ऑक्सीजन को क्या कर देगा, घायल कर देगा, प्रोटोनेट कर देगा, ऑक्सीजन पे प्लस चार्ज ले आएगा। तो जो बॉन्ड पहले बहुत स्ट्रांग था अब कुछ हद तक वीक हो गया क्योंकि इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ गया। अब आई माइनस जो कि न्यूक्लियोफाइल है वो आया और इस बॉन्ड को तोड़ दिया। तो आपको देखिए क्या मिला, एक तो अल्कोहल और दूसरा मिल गया आपको आइडोअल्केन। तो देखिए एक अल्कोहल मिला और दूसरा मिला आइडोअल्केन। तो इन this way bond टूटा नहीं। तो आप इस रिएक्शन को कहोगे न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, क्योंकि इस न्यूक्लियोफाइल ने इनको सब्स्टिट्यूट किया है। तो this reaction is an example of nucleophilic substitution reaction, nucleophilic substitution reaction. आप कहोगे न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन तो दो टाइप्स के होते हैं, S N one, S N two. ये एस एन वन है या एस एन टू है, तो वो सिचुएशन पर डिपेंड करेगा बच्चों कि एस एन वन है या एस एन टू है। नहीं, पहले देखते हैं इसमें कुछ एग्जाम्पल आपको समझ में आएगा। तो I hope आपने इसको, इस रिएक्शन को समझ लिया होगा कि ये रिएक्शन आपका, अ, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है। एच आई में आपने एच आई को ब्रेक किया, H plus I minus, H plus ने पहले अटैक किया और इसके बॉन्ड को वीक कर दिया, फिर I minus as a nucleophile आकर इसको सब्स्टिट्यूट करेगा। तो देखिए जैसे अगर आपके पास है बच्चों C H three O C H two C H three, आप इसे मिथॉक्सीथेन कहते हो। अगर आप इसका ट्रीटमेंट करते हो एच आई से, हाइड्रोजन आयोडाइड से, तो प्रोडक्ट क्या बनेगा और कैसे बनेगा? तो देखो बच्चों, फिर से आप क्या करोगे, एच आई ब्रेक करोगे, H plus I minus H, H plus का अटैक इस पे होगा। अब आप देखिए इस ऑक्सीजन से जुड़ा हुआ ये कार्बन वन डिग्री है और ये तो मिथाइल है, समझ रहे हैं आप? ये कार्बन क्या है, वन डिग्री और ये मिथाइल है। इसका मतलब ये हुआ कि ये रिएक्शन प्रीफर करेगा एस एन टू। बताया था मैंने कि वन डिग्री केस में एस एन टू प्रीफर होता है। अब इससे कुछ बातें आपको पता चलेगी, जैसे मान लो पहले स्टेप में आप इसका प्रोटोनेशन कर लो, आफ्टर प्रोटोनेशन आपको मिलेगा this one that is C H two C H three और इस पे एच प्लस का अटैक हो गया, ठीक है। अब आई माइनस डिसाइड करेगा कि उसको कहाँ अटैक करना। ध्यान से देखिए, अगर ये इस कार्बन पे अटैक करता है, इस कार्बन पे, तो मिथाइल उसको क्राउड क्रिएट करेगा, लेकिन इस पे अटैक करेगा तो कोई क्राउड नहीं मिलेगा, क्योंकि रिएक्शन आपका क्या है, S N two reaction. S N two proceed होता है फ्रॉम लेस क्राउडेड साइड, आपको बताया गया है बच्चों। तो अगर आप इसको अटैक कराते हो तो सही होगा, इसको अटैक कराओगे तो गलत होगा। That means कि जो छोटा वाला अल्काइल है वो आयोडीन के साथ जाएगा बच्चे, और इसमें नंबर ऑफ कार्बन ज्यादा है वो अल्कोहल के साथ जाएगा, और रिएक्शन आपका एस एन टू कहलाएगा। समझ में आया? तो लेस क्राउडेड साइड से आप न्यूक्लियोफाइल का अप्रोच करेंगे। तो जैसे देखिए C H three C H two O C H two C H two C H three है। अब कहे जरा इसका आप एच आई से रिएक्शन करके एक ही मोल लेना है आपको, एक्सेस में नहीं लेना, तो बताइए प्रोडक्ट क्या मिलेगा। तो अगेन आपने क्या किया बच्चे, एच प्लस का अटैक कराया, इस पे प्रोटोनेशन हुआ। अब देखो इसके पास दो कार्बन, इसके पास तीन कार्बन है, तो जो कम कार्बन वाला है वो आयोडीन के साथ जाएगा, तो C H three C H two I iodoethane plus आपको क्या मिला, C H three C H two C H two O H propanol. ये आयोडोइथेन और ये क्या बना आपका, प्रोपेनॉल। तो I hope आप लोग समझ पा रहे होंगे cleavage of ethereal bond with the help of H I. अब आइए इस पे और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारे पास। जस्ट सपोज करिए आपके पास है O C H two C H three, आप इसका रिएक्शन कराइए एच आई से और सोचिए क्या प्रोडक्ट बनेगा।
Two methoxy two methyl propane, two methoxy two methyl propane है आपके पास। Two methoxy two methyl propane का अगर आप रिएक्शन कराते हो एच आई से, then what will be the result? देखो बच्चे बहुत ध्यान सुनना है आपको। इस इथेरियल ऑक्सीजन से अटैच ये कार्बन क्या है आपका थ्री डिग्री और ये है वन डिग्री। ध्यान सुनना, अगर इथेरियल ऑक्सीजन से अटैच्ड आइदर साइड, किसी भी साइड में थ्री डिग्री कार्बन आपको दिख जाए तो आप समझ लेना कि रिएक्शन आपका एस एन वन है, सब्स्टिट्यूशन न्यूक्लियोफिलिक यूनिमोलिकुलर है। अब क्या होगा बच्चे, तो जैसे ही आपने, बहुत इंपॉर्टेंट है देख लो ध्यान से, जैसे ही आपने H plus का अटैक कराया किस पे, ऑक्सीजन पे, तो ये आपको प्रोटोनेट कर देगा। भाई देखिए प्रोटोनेशन हो गया, प्लस आ गया। फॉर your का इंफॉर्मेशन, ये अब वेट नहीं करेगा, जैसे ही प्लस आया ऑक्सीजन पे अनस्टेबल होगा और ये बॉन्ड तोड़ लेगा, ब्रेक कर लेगा। क्यों? क्योंकि थ्री डिग्री कार्बोकैटायन ज्यादा स्टेबल होता है। और आप ये भी जानते हो कि एस एन वन रिएक्शन में पहले कार्बोकैटायन बनेगा और ये बना आपका C H three C H two O H. जैसे ही कार्बन पे प्लस आया, जो मीडियम में आई माइनस है एज ए न्यूक्लियोफाइल आके इस पे अटैक कर देगा, तो मेन जो प्रोडक्ट मिलेगा बच्चों, अब आपका देखिए जस्ट रिवर्स हो गया। जो छोटा था वो पहले आइडो अल्केन बन रहा था, लेकिन अब छोटा अल्कोहल बन रहा है। क्यों? क्योंकि इसका मैकेनिज्म चेंज हुआ। अब मैकेनिज्म आप एस एन वन फॉलो कर रहे हो, पहले आप एस एन टू फॉलो कर रहे थे। तो अब आपको क्या करना है, इथेरियल ऑक्सीजन के एडिशन पोजीशन पे चेक करना है। अगर किसी भी साइड, अगर किसी भी साइड आपको थ्री डिग्री दिख गया तो आप एस एन वन कराना, और वन डिग्री एंड टू डिग्री के लिए आप एस एन टू कराना बच्चों, ठीक है। तो I hope आप ये समझ पा रहे होंगे। जैसे देखिए एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, C H two O C H two, यहां पे हमने सी एच थ्री ले लिया, इसका एच आई से रिएक्शन कराया, क्या आप बता सकते हो प्रोडक्ट क्या बनेगा और मैकेनिज्म क्या होगा एस एन वन या एस एन टू? तो देखो बच्चे, ये जो कार्बन आप देख रहे हैं ये वन डिग्री कार्बन नहीं है, ये बेंजाइल है। आप इसे बेंजाइल कहते हो और इस पे कार्बोकैटायन स्टेबल होता है। जैसे एच प्लस का हमला होगा बॉन्ड टूटेगा। अब सवाल है इन दोनों में कौन सा बॉन्ड टूटेगा, जरा सोचिए। जैसे आपने C H two O C H two C H three है, इस पे एच प्लस का हमला कराया तो इस पे क्या आ गया प्लस, और ये क्या है लोन पेयर है। तो अब आप ये वाला बॉन्ड ब्रेक करना, क्यों? क्योंकि ये वाला कार्बोकैटायन ज्यादा स्टेबल होगा भाई, तो जो कार्बोकैटायन ज्यादा स्टेबल होगा वही तो आप बनाओगे।
तो सी एच टू पे प्लस और ये क्या आ गया आपका सी एच थ्री। अब जो आपके पास आई माइनस है वो एज ए न्यूक्लियोफाइल इस पे आके अटैक करेगा। तो ये रिएक्शन कैसा हो गया आपका एस एन वन। तो आप एस एन वन के लिए दो चीजें आप देखना कि इथेरियल ऑक्सीजन के एडिशन पे थ्री डिग्री कार्बन है कि नहीं है, या वैसा कार्बन जो रेजोनेंस से स्टेबलाइज्ड हो। जैसे देखिए यहाँ पे ये रेजोनेंस से स्टेबलाइज था बेंजाइल, तो भी आप S N one path follow करेंगे। I hope आप समझ पा रहे होंगे बच्चे, ठीक है। जैसे देखिए अब इस पे एक ब्रांडेड क्वेश्चन बनाते हैं, बढ़िया क्वेश्चन। ये आपके पास है O C H two C H three, इसका आप एच आई से रिएक्शन कराइए, बताइए क्या मिलेगा product. Ethoxybenzene, this is what, ये आपके पास है इथऑक्सी बेंजीन। तो इथॉक्सी बेंजीन का जब आप एच आई से रिएक्शन कराओगे तो आपको क्या रिजल्ट मिलेगा? तो देखिए बच्चे आपको मिलेगा phenol plus C H three C H two I, आपको मिलेगा फिनॉल प्लस आइडो इथेन, ठीक है। अगर आप ये एक्सेस में लेते, एक्सेस में लेते तो भी यही बनता, क्योंकि एच आई अब इस ओ से रिएक्शन नहीं करेगा। Why? Because lone pair of oxygen participating in resonance, तो इनका प्रोटोनेशन पॉसिबल नहीं है ऑक्सीजन कार्बन के बीच। पीडीसी है, पार्शियल डबल बॉन्ड है, तो और एक्सेस में भी लोगे तो यही होगा, नहीं। लेकिन अगर ऐसा होता, देखिए अगर आपके पास ऐसा होता इस तरह से और कहता कि आप एच आई का रिएक्शन कराओ एक्सेस में, तब आपको जो प्रोडक्ट मिलता ये भी आयोडीन ये भी आयोडीन। कैसे? तो देखो पहले तो आपने इस प्लस का अटैक कराया, फिर इस तरफ से आई का अटैक करा के आयोडो इथेन बना लिया पहले, लेकिन यहाँ पे क्या आएगा OH, चूंकि ये एक्सेस में है तो फिर OH पर अटैक करके वाटर निकाल के फिर आयोडीन बना देगा। लेकिन फिनॉल के केस में ऐसा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि फिनॉल में आप देख सकते हो lone pair of oxygen participating in resonance, as a result oxygen carbon के बीच PDC partial double bond character develop हो जाता है। तो चलिए इस पे अगर आपसे मैं एक सवाल पूछूं कि बताओ बच्चे, ये O C H two, O C H two है, ये सिंगल बॉन्ड यहां पे है, इस पे आप एच आई ले लो एक्सेस में, बताओ प्रोडक्ट क्या मिलेगा।
Very very important. The product of this chemical reaction will be what? ठीक है, तो देखो बच्चों आप प्रोडक्ट क्या बनाओगे। <clears throat> पहले तो आप इन ऑक्सीजन पे प्रोटोनेशन करिए, तो आपको तो वन टू डाई हाइड्रोक्सी बेंजीन एक मिलेगा, क्योंकि अब इन OH का फर्दर प्रोटोनेशन पॉसिबल नहीं है। साथ ही साथ आपको क्या मिला, आयोडीन एंड आयोडीन। लेकिन आप जानते हो कि एडिशन कार्बन पे आयोडीन क्या होता है बच्चे, अनस्टेबल। तो ये क्या बनेगा, C H two double bond C H two, और चूंकि एच आई एक्सेस में है तो फिर इस पर अटैक होगा एच आई का, और, और आपको मिलेगा C H three C H two I. तो देखिए final product obtain in this reaction is one two dihydroxy benzene plus plus C H three C H two I. नहीं, और टोटल प्रोसेस में कितने एच आई कंज्यूम होंगे, खर्च होंगे, तो एक दो और एक यहां, तो तीन एच आई खर्च होंगे। रिजल्ट आपको मिलेगा one two dihydroxy benzene and iodoethane. Very important question था ये। ठीक है बच्चों, इस पे बेस्ड एक और क्वेश्चन देखिए आप। जैसे सपोज आपके पास है C H three O C H double bond C H two, आप इसका रिएक्शन कराओ एच आई से, what will be the result? तो देखो इंटरेस्टिंग है, छोटा वाला आपको क्या मिलेगा सी एच थ्री आई, और ये क्या मिलेगा C H two double bond C O H I, लेकिन ये आपका क्या है, इन ऑल फॉर्म है बच्चों, तो ये टॉटोमेराइज हो जाएगा और प्रोड्यूस करेगा अल्डिहाइड। तो final product obtain in this reaction is acetaldehyde and iodomethane, क्योंकि ये इनॉल है और आप जानते हैं इनॉल टॉटोमेराइज होगा, अल्डिहाइड प्रोड्यूस करेगा। ठीक है बच्चों, चलिए अब देखते हैं hydrolysis of ether. Hydrolysis of ether, अगर आप ईथर का एसिडिक हाइड्रोलिसिस करते हो तो क्या मिलेगा? तो देखिए ज्यादा परेशान नहीं होना, हाइड्रोलिसिस सेम रिएक्शन कराइए, आपको मिल जाएगा alcohol, R O H plus R O H, दो मोल अल्कोहल मिलेगा। कैसे? H plus का अटैक करा दो इस पे, ऑक्सीजन पे प्लस और वाटर का OH ले आओ, इसको बॉन्ड को क्लीवेज कर दो, खोल दो, तो आपको टू मोल्स अल्कोहल मिल जाएगा। तो इसमें स्पेसिफिक क्या है? देखिए स्पेसिफिक है कि C H three O C H double bond C H two, अगर आप इसका हाइड्रोलिसिस करते हैं तो क्या मिलेगा रिजल्ट? अगेन ओ सी एच थ्री, इनका आप हाइड्रोलिसिस करते हैं तो आपको क्या मिलेगा रिजल्ट? तो देखो बच्चों, अगेन आप यहां से H plus का अटैक कराओगे इस पे और OH माइनस का अटैक कराओगे इस कार्बन पे जो छोटे साइज का है, क्योंकि यहाँ पे रिएक्शन एस एन टू होगा बच्चे। तो एक तो मिला नो डाउट मिथेनॉल और दूसरा C H two double bond C H पे O H, C H two double bond C O H H, इसको आप क्या कहते हो? इन ऑल। कैसा होता है? Unstable. To make it stable क्या करोगे? टॉटोमेराइजेशन। रिजल्ट क्या मिला? Aldehyde plus methanol. What about next one? तो जरा आप इसको देखिए बच्चे, फिर से सेम कॉन्सेप्ट यहां लगाओ, H plus का अटैक कराओ और OH को इधर से इंट्रोड्यूस करो, तो आपको क्या मिला? मिथेनॉल, और साथ में, साथ में क्या मिला? जिस कार्बन पे डबल बॉन्ड है उस पे OH। ये फिर से क्या होगा भाई? टॉटोमेराइज करेगा। तो टॉटोमेराइजेशन के बाद आपको मिलेगा साइक्लोहेक्सेनोन। तो मिथेनॉल एंड साइक्लोहेक्सेनोन आपको रिजल्ट मिला। तो ये कहलाता है hydrolysis of ether. This is called hydrolysis ether. Third reaction देखिए, जैसे reaction with PCl5, reaction with PCl5, phosphorus pentachloride से अगर आप रिएक्शन कराते हो तो let's see बच्चों, ये आपके पास है आर ओ आर। अगर आप इस पे PCl5 use करोगे तो आपको रिजल्ट मिलेगा R C L two moles plus plus P O C L three, P O C L three, तो हेलोअल्केन मिल गया। वेरी सिंपल। जैसे मान लीजिए आपके पास है C H three C H two O C H two C H three, कहा गया कि इसका पी सी एल फाइव से रिएक्शन कराइए, तो आपको क्या मिलेगा, C H three C H two C L, कितने, दो moles, plus P O C L three आपका बाई प्रोडक्ट हो जाएगा। तो ये सिंपल रिएक्शन है बच्चों। फोर्थ देखते हैं रिएक्शन विथ SOCl2, जिसको आप थायोनिल क्लोराइड कहते हो। तो same here, this is what ether, treat this ether with SOCl2 thionyl chloride, result will be formation of again 2 moles of RCl and SO2 gas. जैसे अल्कोहल में रिएक्शन कराते थे वैसे यहाँ भी कराओगे आप। तो ये आ गया आपका रिएक्शन विथ SOCl2, ये आपका फोर्थ रिएक्शन है, reaction of ether, very simple. अब देखिए बच्चों, एक होता है epoxide, C H two single bond C H two, ये है साइक्लिक ईथर, साइक्लिक ईथर। और अगर ये थ्री मेंबर्ड रिंग है तो इसे आप इपॉक्साइड के नाम से जानते हो, या इसी को आप ऑक्साइरेन भी कहते हो। साइक्लिक ईथर कहिए, इपॉक्साइड कहिए या फिर ऑक्साइरेन कहिए। अब आप देखो बच्चे, इसके all carbons and oxygen sp3 hybridised है, और sp3 hybridisation के लिए बॉन्ड एंगल 109 डिग्री 5 मिनट रिक्वायर होता है, लेकिन यहाँ पे 60 डिग्री है, that's why इनमें एंगुलर स्ट्रेन होगा, और एंगुलर स्ट्रेन होगा तो ये रिएक्टिव बन जाएगा। ठीक है, तो ये साइक्लिक ईथर क्या हो जाएगा बच्चे, रिएक्टिव बन जाएगा। इसका पहला रिएक्शन देखते हैं हम लोग, reaction with what, Grignard reagent. इस पे क्वेश्चन अक्सर आते हैं बच्चों। तो रिएक्शन ऑफ this epoxide और oxirane with Grignard reagent produces what? तो let's see बच्चों, we have CH3MgBr in dry ether, first step. Second step आपको एसिडिक हाइड्रोलिसिस भी करना है। तो what will be the result? For your kind information, अगर इसको कोई न्यूक्लियोफाइल अप्रोच करेगा तो चाहे कोई सा भी आप इपॉक्साइड ले लें, रिएक्शन आपका SN2 ही होगा, याद रखना।
तो C H three minus develop हुआ, C H three minus as a nucleophile जाएगा इस पर अटैक करने के लिए और इसके बॉन्ड को ओपन करेगा। तो आपको क्या मिला बच्चे? C H three C H two C H two O M G B R. ठीक है, यहां से आप सी एच थ्री माइनस ला रहे हो जो कि न्यूक्लियोफाइल है, और ये दोनों क्राउड सेम है, तो किसी एक से अटैक करा के ओपन कर दो। ओ पे माइनस जो M G B R plus होगा उनसे सॉल्ट बना लिया यहाँ पे। अब आप इसका जब हाइड्रोलिसिस करेंगे तो हाइड्रोलिसिस के लिए आपको यूज करना होता है H plus and O H minus. जैसे ही पानी में इसको घुलाओगे ये बॉन्ड टूट जाएगा, आयनिक बॉन्ड है तो, तो ओ पे माइनस को कौन मिलेगा भाई? H plus. तो रिजल्ट आपको क्या मिला? अल्कोहल। कौन सा? वन डिग्री और प्राइमरी। देखिए ये मिल गया आपको वन डिग्री और प्राइमरी अल्कोहल। तो रिएक्शन विथ ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, इसको फिफ्थ रिएक्शन बोल देते हैं हम लोग। नहीं, अब इसमें अगर variety of different different epoxide दिया जाए तो आपको ऑब्वियस सी बात है डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट मिलेंगे। जैसे देखिए <clears throat> जैसे सपोज आपके पास है C H three C H C H two O और कहा जाए कि इसका आप ट्रीटमेंट करो बच्चों C H three M G B R से इन फर्स्ट स्टेप, दूसरे स्टेप में आपको हाइड्रोलिसिस भी करना है, तो आप बताइए प्रोडक्ट क्या बनेगा। तो यहाँ पे आपको बहुत संभल के स्टेप लेना होगा। जैसा कि मैंने आपको बताया बच्चों कि ऑक्साइरेन आपका चाहे कैसा भी हो, इपॉक्साइड चाहे आपका कैसा भी हो, रिएक्शन आपको एस एन टू कराना है। तो ये C H three minus less crowded side से अटैक करेगा और इस बॉन्ड को ओपन कर देगा। तो आपको जो रिजल्ट मिलेगा that is what, C H three C, और ऑक्सीजन को अल्टीमेटली हाइड्रोलिसिस के बाद क्या बनना है भाई? ओ एच। इस सी एच टू पे एक और आ गया क्या? मिथाइल। प्रोडक्ट क्या मिला आपको? Butane two ol. The product obtained is butane two ol. ठीक है बच्चों, एक और एग्जांपल देखते हैं। जैसे हमारे पास है C H three, C H three, C H two O, इसका आप ट्रीटमेंट करिए पहले C H three M G B R से फर्स्ट स्टेप में, फिर हाइड्रोलिसिस, और सोचिए प्रोडक्ट क्या बनेगा। तो देखो बच्चों रिएक्शन आपका क्या है, एस एन टू, न्यूक्लियोफाइल क्या है, C H three minus, attack कहां से करेगा, यहां से। प्रोडक्ट क्या मिलेगा, C H three, C H three, O H, C H two पे सी एच थ्री, क्या मिला, Two methyl butane two ol, two methyl butane two ol. One more, just suppose आपके पास है C H three, C H three, ये C H, C H three, इस पे आपने ऑक्साइरेन बनाया, इसका रिएक्शन कराइए आप C H three M G B R C, step number one, दूसरे में हाइड्रोलिसिस, सोचिए प्रोडक्ट क्या बनेगा, तो लेस क्राउडेड साइड से इंट्रोड्यूस कर दो मिथाइल को, ये हो जाएगा आपका C H, C H three, C H three, ये वन टू थ्री फोर, आप कहेंगे two three dimethyl butane two ol, two three dimethyl butane two ol, ठीक है। तो आप, आ, ग्रिग्नार्ड से इपॉक्साइड का आपको रिएक्शन समझ में आ गया होगा बच्चे। अब देखेंगे हम लोग acid catalysed ring opening of epoxide, very very important, only for competitive exams. क्या है बच्चों? Acid catalysed ring opening of, acid catalysed ring opening of epoxide. क्या मतलब हुआ? तो देखिए बच्चे, ये आपके पास है C H two single bond C H two, ये ऑक्सीजन है। अगर आप इसका रिएक्शन कराते हो मान लीजिए मिथेनॉल से, और मीडियम आपका क्या है, S N one, आ, sorry, आ, acidic medium है, एच प्लस है, तो फॉर your confirmation अगर आपने रिएक्शन क्या कराया एसिडिक मीडियम में, तो हमेशा हमेशा रिएक्शन आपका एस एन वन होगा। क्यों? क्योंकि, क्योंकि जैसे ही आप H plus का हमला कराओगे इसके ऑक्सीजन पे, इस ऑक्सीजन पे क्या आएगा? प्लस, प्लस आते ही बॉन्ड टूट जाएगा, कोई भी एक बॉन्ड, क्योंकि ये ऑलरेडी अनस्टेबल है ड्यू टू एंगुलर स्ट्रेन बताया मैंने, और H plus आने से बहुत ही ज्यादा अनस्टेबल हो जाएगा। फिर क्या करना आपको, तो देखिए अल्कोहल एज ए न्यूक्लियोफाइल है, तो C H three O minus और एच प्लस, ये एच प्लस वापस ले लीजिए किसका है, कैटलिस्ट का, और ओ माइनस को इस पे अटैक करा दीजिए, तो आपको प्रोडक्ट क्या मिला, C H three O C H two C H two, इस पे क्या आ गया ओ एच, क्या कहेंगे इसको वन टू, तो टू मिथॉक्सी इथेनॉल।
जो आपको प्रोडक्ट मिलेगा बच्चों टू मिथॉक्सी इथेनॉल और H plus आपको वापस मिल गया। तो this is called what, acid catalysed ring opening of epoxide. And, and इसमें जो रिएक्शन फॉलो होगा वो होगा बच्चे आपका एस एन वन। तो जरा देखिए, जैसे हमारे पास है C H three C H single bond C H two, ये एपॉक्साइड, इसका भी रिएक्शन करना हमें किससे, C H three O H से, कौन से मीडियम में, एसिडिक मीडियम। तो बताइए प्रोडक्ट क्या मिलेगा। H plus ने इस पे हमला किया। अब देखो ये टू डिग्री कार्बोकैटायन है, ये वन डिग्री कार्बोकैटायन है। आप डिसाइड करो कि कार्बोकैटायन किधर बनेगा। तो जिधर भी कार्बोकैटायन बनेगा इसका O minus यहाँ अटैक करेगा ना, और H plus यहाँ अटैक करेगा। तो आपको जो रिजल्ट मिला that is this C H three C H, इस पे आ जाएगा ओ सी एच थ्री और ये आपको मिलेगा C H two O H. देखो बच्चों बिल्कुल ध्यान समझिए, जैसे आपने इस पे H plus का अटैक कराया, अगर ये बॉन्ड ब्रेक करोगे तो वन डिग्री जो कि अनस्टेबल होता है, ये बॉन्ड ब्रेक करोगे तो टू डिग्री, क्योंकि आपका रिएक्शन क्या है एस एन वन, तो आपको बनाना क्या है स्टेबल कार्बोकैटायन। तो स्टेबल कार्बोकैटायन कहाँ बनेगा टू डिग्री पे, और टू डिग्री पे जैसे ही प्लस आएगा ऑक्सीजन, आ, इस मिथेनॉल से C H three O minus आके अटैक करेगा, इसका जो H plus बचेगा वो कैटलिस्ट को वापस कर दीजिए आप, क्योंकि रिएक्शन आपका एसिड कैटलाइज्ड है। ठीक है, तो आप इसे कहते हो acid catalysed ring opening of epoxide. इस पे और भी क्वेश्चन आप देख सकते हो बच्चों। जैसे सपोज आपके पास है C H three C H three single bond C H two, इसका आप रिएक्शन कराओ C H three O H से इन एसिडिक मीडियम, तो आप बताइए क्या मिलेगा आपको प्रोडक्ट। तो अगेन H plus ने इस ऑक्सीजन पर अटैक किया, ये बॉन्ड टूटेगा, देखिए तो आपको मिलेगा C H three C H three, इस कार्बन पे क्या आ गया प्लस सी एच टू, ये क्या हुआ ओ एच, और इसका ओ सी एच थ्री क्या करेगा इस पे आके हमला, समझे क्या, अटैक, आक्रमण, that is this. बताओ इसका आई यू पी ए सी नेम क्या होगा, वन टू थ्री। तो आप बोलोगे two methoxy two methyl but ane ol, sorry two methoxy two methyl propane one ol. तो इसे आप कहते हो acid catalysed ring opening of epoxide, acid catalysed ring opening of epoxide. तो I hope आप समझ पा रहे होंगे। तो let's see, अब देखेंगे हम लोग बेस कैटलाइज्ड, यहां पे हमने लिख दिया base catalysed ring opening of epoxide. Again देखो बच्चे, ये भी बहुत ही इंटरेस्टिंग है। We have epoxide, आपने क्या किया, NaOH ले लिया, ये बेस हो गया एक्वस, मतलब पानी से रिएक्शन कराना है इन बेसिक मीडियम। क्या होगा बच्चे, देखो आप जब भी बेसिक मीडियम में रिएक्शन कराओगे, बेस कैटलाइज्ड रिएक्शन कराओगे, आपका रिएक्शन SN2 होगा, चाहे इपॉक्साइड आप कोई सा भी ले लो, 3 डिग्री ले लो, 2 डिग्री ले लो, 1 degree, no problem at all. तो देखिए बच्चे फर्स्ट स्टेप में क्या होगा, NaOH टूटेगा, क्या मिलेगा आपको, Na plus and OH minus. क्या आप जानते हो OH माइनस क्या होता है, न्यूक्लियोफाइल। ये आएगा, इसको बैक साइड से हमला किया और इसको खोल दिया, खोलने के बाद बना क्या, CH2OH, CH2 और O पे माइनस। अब आप ये सोच रहे होंगे Na plus इस पर अटैक करेगा, नहीं करेगा भाई, क्योंकि सोल्यूशन आपका और ये आयनिक बॉन्ड थोड़ी ना बनेगा, आयनिक बॉन्ड नहीं बनता सोल्यूशन के अंदर, वो घूमते रहते हैं कैटायन एनायन नहीं, और Na plus को आप इलेक्ट्रोफाइल कहते भी नहीं हो। लेकिन जैसे ये खुलेगा तो ऑक्सीजन पे क्या माइनस आया, अब ये ऑक्सीजन क्या करेगा, पानी से लड़ झगड़ के H plus छीन के ले आएगा, तो OH CH2 CH2 OH, आपका जो प्रोडक्ट बना बच्चे that is what, ethylene glycol. और, और जो OH माइनस बच जाएगा वो कैटलिस्ट को वापस कर देंगे हम, क्योंकि आप यहाँ से जो OH यूज किए थे वो वापस मिलेगा तभी तो NaOH आपका कहलाएगा कैटलिस्ट, तभी बेस कैटलाइज कहोगे आप। तो प्रोडक्ट मिला what, ethane 1,2 diol, इसी को आप इथाइलिन ग्लाइकॉल कहते हो, और ये रिएक्शन होगा आपका base catalysed ring opening of epoxide. समझे कि नहीं? Base catalysed ring opening of epoxide. इस पे और सारे रिएक्शंस देखे जा सकते हैं, जैसे देखिए आपके पास है CH3 CH3 CH2 O, इसका आपने बेसिक हाइड्रोलिसिस कर दिया, ऐसे लिखा हो सकता है एक्वस, कहेगा प्रोडक्ट X बनेगा, इस X का ट्रीटमेंट करो आप HiO4 से, तो प्रोडक्ट आपको Y मिलेगा। Find X and Y respectively, find X and Y.
तो देखो बच्चों बेस कैटलाइज है, एस एन टू फॉलो होगा, ओ एच माइनस को यहाँ से आप इंट्रोड्यूस करेंगे और फाइनली इसको भी ओ एच बनाएंगे, तो आपको जो प्रोडक्ट मिलेगा that is this C H two O H, और इस पे भी क्या आ गया ओ एच। तो एडिशन कार्बन पे ओ एच ग्रुप आ गया बच्चे, वन टू पोजीशन पे एडिशन पे। अब आप एच आई ओ फोर से जब आप रिएक्शन कराओगे तो बताया था मैंने कि इन दोनों के बीच बॉन्ड कटता है और दोनों तरफ ओ एच ओ एच आपको लगाना होता है। तो एक जो प्रोडक्ट मिलेगा that is ketone, C double bond O C H three, और जो दूसरा बनेगा वो आपका फॉर्मल्डिहाइड होगा। बताइए समझ में आया कि नहीं आया बच्चे? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। दो एडिशन कार्बन पे अगर ओ एच हो तो आप एच आई ओ फोर से उस बॉन्ड को क्लेवेज कर सकते हो और दोनों साइड फिर ओ एच लगाना होगा। ऑलरेडी एक ओ एच इनके पास है, एक और आएगा, एक कार्बन पे दो एच, डिहाइड्रेशन के बाद क्या बनेगा बच्चे? अल्डिहाइड। और यहाँ पे चूंकि दो मिथाइल ग्रुप है और एक कार्बन पे दो एच, डिहाइड्रेशन के बाद क्या बनेगा? कीटोन। तो आप इसे कहते हो रिंग ओपनिंग ऑफ इपॉक्साइड। ठीक है बच्चों, I hope आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। Base catalysed ring opening of epoxide. अब देखिए जैसे हमारे पास है C H three C H single bond C H two, आप इसका रिएक्शन कराइए C H three O N A से, that is methoxy group in methanol solvent. जरा आप सोचिए प्रोडक्ट क्या बनेगा बच्चे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो जैसे देखा आपने बेस कैटलाइज, पहले आप इनको डिसोशिएट करिए, result will be formation of methoxy group and N A plus. N A plus कुछ नहीं करेगा, दर्शक है। रिएक्शन आपका एस एन टू है, तो लेस क्राउडेड साइड से इसको आप न्यूक्लियोफिलिक अटैक कराओ, आपको मिलेगा C H three C H, इस पे क्या आ जाएगा ओ पे माइनस, इस सी एच टू पे किसका हमला कराया आपने ओ सी एच थ्री का, और आप जानते हो ओ पे माइनस, ओ पे माइनस बहुत स्ट्रॉन्ग बेस होता है, तो जो मीडियम है आपके पास क्या है मिथेनॉल, ये उसका एच प्लस छीन लेगा। उससे क्या फायदा होगा कि C H three O minus जो आपने कैटलिस्ट का यूज किया है ये वापस दे दीजिए, C H three O N A बन जाएगा। इसे क्या कहते हैं आप बेस, और ये बिहेव कर रहा लाइक what catalyst, that's why this reaction is called base catalysed reaction. तो जो आपको फाइनल प्रोडक्ट मिलेगा बच्चों that is what, इस सी एच पे क्या आएगा ओ एच, ये क्या है सी एच टू, इससे क्या जुड़ा होगा मिथॉक्सी ग्रुप। नेमिंग करोगे one two three, one methoxy propane two ol.
One methoxy propane two ol आपका क्या हो जाएगा, प्रोडक्ट। तो आई होप आप लोग इस रिएक्शन को समझ पा रहे हैं, base catalysed ring opening of epoxide. अब देखिए इस पे मैं एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपसे पूछता हूं कि जैसे सपोज करिए आपके पास है ये कंपाउंड, इसका ट्रीटमेंट करना है हमें C H three O minus N A positive से, और साथ में आपको लेना है मिथेनॉल। बेस कैटलाइज्ड है, लेस क्राउडेड साइड से इसका अप्रोच यहाँ करेंगे आप और फिर ये टूटेगा। तो फाइनल प्रोडक्ट आप क्या बनाओगे बच्चे, जैसा कि आप जानते हो ये सी एच है, इस पे क्या जाएगा ओ एच, और ये क्या है सी एच टू, इनसे जुड़ जाएगा ओ सी एच थ्री, तो ये हो जाएगा वन टू। तो आप क्या कहेंगे वन फिनाइल टू मिथॉक्सी, या आप कहिए two methoxy one phenyl ethanol, ये आपका प्रोडक्ट बन गया बच्चे। तो ऐसे क्वेश्चन आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बहुत सारे मिलेंगे। ईथर पे एक दो क्वेश्चन आता है और इसी से या तो H I H B R cleavage से पूछेगा या फिर एसिड या बेस कैटलाइज रिंग ओपनिंग से क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है। तो एक बार आप एन सी ई आर टी पढ़ लेना बच्चों, लाइन टू लाइन उनकी जो भी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ हैं वो। तो आज हम लोगों ने अल्कोहल एंड फिनॉल ईथर को फिनिश कर लिया है। इतना अगर आप पढ़ लेते हो तो गारंटीड है कि आपको कोई परेशानी नहीं होगी, चाहे वो मेडिकल एंट्रेंस में हो या फिर आईआईटी एंट्रेंस के लिए हो, आईआईटी के लिए हो या फिर स्कूल के लिए, सब कुछ मैनेज हो जाएगा आपका, ठीक है। तो आप इसको प्रॉपर वे में आप शॉर्ट नोट बनाइए, नोट बनाइए पहले, फिर शॉर्ट नोट बनाइए, फिर एन सी ई आर टी करिए और फिर इसके एमसीक्यू आप सॉल्व करना शुरू कर दो, ठीक है बच्चों। तो तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए, बाय।